इत के मौके पर अल्विदा का नमाज पढ़ा गया शिकारपुर थानी के अध्यक्ष अवनीश कुमार के साथ मौजूद रहे पुलिस कर्मी शाती और सद्भाव के लिए दुआ मांगी गई नरक्तियागंज जमा मस्जित के सेक्रेटरी गुलरिज अक्तर ने बताया कि सभी धर्मों के लोग एक दूसरे के लिए प्यार रखते हैं न्यूज नाइन टाइन्स में नरक्तियागंज से रंजीत गुपता की रिपोर्ट है माहे रमजान के आखरी जमेपर अलविदा की नमाज अकिदत मन्दो ने अधा की नमाज के बाद रोजेदारों और अकिदत मन्दो ने देश में अमन, शाति और भाइचारे की दूआएं माँगी इस दौरान नरक्टिया गंज की जामा मस्जित में जुमा अलविदा की नमाज अदा की गई और देश और शेत्र के लिए अमन और चैन की दुआएं मागी गई इस दौरान शिकारपुर्थाना अध्यक्ष अवनीश कुमार दलबल के साथ मौजूद रहे सोर्स न्यूज ना रोजा रखता है सुबह चार बज़े सावा चार बज़े खाता है और फिर सामकूँ छे-दस बज़े अफ्तार गरता है ये मुखबत का पैगाम है इसलाम को चाहे लोग जो कहे लेकिन हम अपने नजरों में यही देखते हैं कि हमारा मजहब आपस में बहर नहीं बता हमारा मजहब आपस में मुखबत पैदा करता है बस सोचने और समझने की बात है और ये शहर जो है हमारा नरकटिया गवन जहां के हम बासिंदे हैं यहां अन्युमन इसलामिया जामा मस्चिद नरकटिया गंचा एक परतीक है जो हिंदू मुसलाम मुसलमान सीख इसाई को जोड़ के रखता है और सब के लिए अमन के लिए दूआ करता है सब के तेजारत में बरकत चाहता है आपसी भाईचारा बनाए रखना चाहता है और तीस दिन जब रोजा खतम हो जाता है तो वही दो रेकात नमाज इदूलफितर की अदा की जाती है जो इस सहर के इदगा मस्चिद में नमाज होगी और साथ बज़े सुबा नमाज इसलिए होती है ताकि इदगा मस्चिद छोटी है और मुक्तदी जादे हैं इस वज़े से साथ बज़े सुबा इंतजामिया इसलिए इंतजाम करती है कि मेन रोड है हमारे वज़े से ट्राफिक रोकाउट न हो जाए बच् वो खाली करते हैं जब अन्युमन इस्लामिया जामे मस्जिद बन जाएगी और इद्गा मस्जिद बन जाएगी अपने तामीर में मकमल हो जाएगी तो इंशालला रोड़ पर पढ़ने की नमाज नोबत नहीं आएगी तब तक आप तमाम हजरां से हम आप लोग का शुक्रिय करते हैं कि आप लोग अपना तन मन जान करके और इतने मुहबबत के साथ सचाई का ख़वर सभी हमारे प्रिंट मेडिया और एलेक्ट्रोन मेडिया जो अब दरसाते हैं उसके लिए हम आपका श्वागत करते हैं रमजान बबारक के महीने में आपके लिए दुआ करते हैं और खास करके अपने अमाम मौलाना तोकीर हमार से पूरे सहर के लिए दुआ करवाते हैं कि हमारे सहर में अमन वामान सांती बना रहे हैं यही तो है आज अलवदा के नमाजता भी खतम हो गया अब एगारत तरीकों इंशालला इत की नमाज होगी और आप तमाम हजरात को हम सबही का दावत देते हैं या तो आप मेरे या खाईए आना ही तो मेरे पंचाइज सरकार में आकर सबही खाईए लेकिन खाईए जरूर ताकि मुझे बिश्वास हो जाए कि हमारे भाई हमसे मुहपत करते हैं